स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। पिछली वीडियो में हमने कवर किया था format menu के अंतर्गत text align, spacing, clone formatting, clear direct formatting. आज के वीडियो में हम कवर करेंगे character, paragraph, list, bullet and numbering, page style, title page, comment, column, watermark, section, image, text box and shape, frame and object, name, description, anchor, warp, arrange, rotate और फ्लिप एंड ग्रुप। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कैरेक्टर, इस ऑप्शन पर क्लिक करने पर कैरेक्टर नामक एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जिसमें फॉन्ट, फॉन्ट साइज तथा फॉन्ट स्टाइल को सेट किया जा सकता है। कैरेक्टर ऑप्शन का यूज हम क्या करते हैं, जैसे ही हम format menu पे आने के बाद और कैरेक्टर पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं, आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या हो चुका है, एक कैरेक्टर का डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है। आप जैसे ही कैरेक्टर मेन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की स्टाइल को, यानी आप फॉन्ट की स्टाइल को, यहाँ से आपको जो स्टाइल अच्छी लगती है उस स्टाइल को आप क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं, उसे यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, और यहाँ से आप उसकी साइज को भी इंक्रीज कर सकते हैं। आप जैसे ही ओके करेंगे, ये क्या हो जाएगी, अप्लाई हो जाएगी। जैसे यहाँ पे हम कोई भी फॉन्ट लिखे हैं, जैसे हम डी टी एफ थ्री कर लेते हैं, ठीक है, अभी हमारा ये फॉन्ट है, हम चाहते हैं कि ये फॉन्ट क्या हो जाए, चेंज हो जाए, तो कंट्रोल के साथ ए करेंगे। ए करने के बाद हम format menu पे जाते हैं। format menu पर जाने के बाद हम कैरेक्टर पर क्लिक करते हैं। कैरेक्टर पर क्लिक करते ही आप देखेंगे कि यहाँ पे विभिन्न प्रकार की स्टाइल हमें देखने को मिल जाती हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कोई एक स्टाइल सेलेक्ट कर लेते हैं जिस स्टाइल में आप अपने इस टेक्स्ट को करना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारी स्टाइल ये हो जाए। हम इस स्टाइल में क्या करना चाहते हैं और यहाँ पे हम रखना चाहते हैं बोल्ड रखना चाहते हैं। और जो फॉन्ट की साइज़ है वो हम रखना चाहते हैं 14। अब यहाँ से जैसे ही हम ओके करेंगे आप देखेंगे कि हमारा जो फॉन्ट था उसकी स्टाइल क्या हो चुकी है, चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, कैरेक्टर ऑप्शन का यूज करके हमने फॉन्ट की साइज और फॉन्ट की फॉन्ट की स्टाइल को क्या कर लिया, हमने चेंज कर लिया। अगला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है पैराग्राफ। पैराग्राफ की सेटिंग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, जैसे इंडेंट, स्पेसिंग, अलाइनमेंट, टैब और ड्रॉप कैप इत्यादि। पैराग्राफ ऑप्शन का यूज क्या होता है, जैसे हम यहाँ पे कोई एक पैराग्राफ लिख लेते हैं डी टी एफ थ्री। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने क्या किया है, एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, ठीक है। अब हम जैसे ही फॉर्मेट मेन्यू में आते हैं, पैराग्राफ के सेक्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से एक पैराग्राफ का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जहाँ से हम इंडेंट की इंडेंट को सेट कर सकते हैं, स्पेसिंग को सेट कर सकते हैं, लाइन स्पेसिंग को सेट कर सकते हैं। यहाँ से हम उस पैराग्राफ के अलाइनमेंट को सेट कर सकते हैं, लेफ्ट में होना चाहिए, राइट में होना चाहिए, सेंटर्ड होना चाहिए, जस्टिफाई होना चाहिए। टेक्स्ट फ्लो क्या रखना है उसको हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। आउटलाइन एंड लिस्ट को यहाँ से हम सेट कर सकते हैं और यहाँ पे टैब लेफ्ट राइट क्या होना चाहिए, ड्रॉप कैप। आप जैसे ही ड्रॉप कैप पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि उस पैराग्राफ का जो पहला लेटर होता है वो क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और यहाँ से फर्स्ट कैरेक्टर है, अगर आप यहाँ से टू कैरेक्टर करेंगे तो टू हो जाएगा, थ्री करेंगे तो थ्री होगा, फोर करेंगे तो फोर होगा। जितने कैरेक्टर आप यहाँ पे फिल करेंगे उतना कैरेक्टर हमारा ड्रॉप कैप में कन्वर्ट हो जाता है। अब यहाँ से वो कितनी लाइन को कवर करेगा, एक लाइन को, दो लाइन को, तीन लाइन को, चार लाइन को, पांच लाइन को या छः लाइन को आप यहाँ से उसे सेट कर सकते हैं। स्पेस, टेक्स्ट के बीच कितना स्पेस होना चाहिए, जो ड्रॉप कैप लगे उस ड्रॉप कैप के बाद हमारी स्पेसिंग क्या होनी चाहिए, कितनी दूरी होनी चाहिए, इसको हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। ये तो ड्रॉप कैप रहा। अब जैसे ही हम क्या करेंगे, ड्रॉप कैप को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं, हमें ड्रॉप कैप नहीं लगाना। हम क्या करते हैं, बॉर्डर पे क्लिक करते हैं और आप देखेंगे कि यहाँ पे आप पैराग्राफ पे बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे चारों तरफ बॉर्डर लगाना चाहते हैं, लेफ्ट एंड राइट लगाना चाहते हैं तो इसे सेलेक्ट करेंगे, अप एंड डाउन लगाना चाहते हैं, वन साइड लगाना चाहते हैं, लेफ्ट बॉर्डर ओनली, तो यहाँ से हम लेफ्ट बॉर्डर ओनली लगा सकते हैं। Set top and bottom border only, ये क्या है, set left and right bottom border only, अर्थात हम पैराग्राफ सेक्शन का यूज करके हम अपने पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को कर सकते हैं। आप पैराग्राफ पे बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं, इसके एरिया में कलर फिल कर सकते हैं। देखिए जैसे आप किसी भी कलर को सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे देख सकते हैं बॉर्डर तो लग ही चुका है, पर बॉर्डर के साथ साथ क्या हो चुका है, हमारे पैराग्राफ पे कलर भी हो चुका है। और अगर आप ये चाहते हैं कि ये जो बॉर्डर है ये क्या हो जाए, ये जो हमारे पेज के तरफ देखिए बॉर्डर दिखाई दे रहा है ना, ये ये बॉर्डर क्या हो जाए, रिमूव हो जाए, और जो इस पैराग्राफ पे कलर लगा है पैराग्राफ का वो भी क्या हो जाए, हट जाए। तो दोबारा से हमें क्या करना पड़ता है, फॉर्मेट मेन्यू में जाना पड़ता है और यहाँ से हमें कैरेक्टर पर सॉरी पैराग्राफ पे क्लिक करना पड़ता है और यहाँ से नन करके हम जैसे ही ओके करेंगे आप देखेंगे कि पेज का कलर क्या हो चुका है, हट चुका है। पर अभी भी पैराग्राफ का कलर हट चुका है, पर अभी भी आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, बॉर्डर देखने को मिल रहा है। तो बॉर्डर को रिमूव करने के लिए भी हम फॉर्मेट में जाते हैं। फॉर्मेट में जाने के बाद पैराग्राफ पे क्लिक करते हैं, यहाँ से बॉर्डर वाले सेक्शन पे हम क्या कर लेंगे, क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से हम क्या कर देंगे, यहाँ से नो पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से क्या कर देंगे, ओके करेंगे। तो आप देखेंगे यहाँ से बॉर्डर भी क्या हो चुका है हमारा, हट चुका है, रिमूव हो चुका है। अगला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है बुलेट एंड नंबरिंग। विभिन्न प्रकार के bullet and numbering style set करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं बुलेट एंड नंबरिंग में होता क्या है कि अगर आप कोई भी अपने डॉक्यूमेंट में बुलेट्स लगाना चाहते हैं, कोई बुलेट्स स्टाइल अप्लाई करना चाहते हैं, कोई नंबरिंग स्टाइल अप्लाई करना चाहते हैं, तो इस ऑप्शन का यूज करके आप क्या कर सकते हैं, बुलेट एंड नंबरिंग को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप फॉर्म बुलेट एंड नंबरिंग को अप्लाई करने के लिए हम फॉर्मेट मेन्यू में जाते हैं और बुलेट एंड नंबरिंग पे जैसे ही क्लिक करते हैं, एक बुलेट्स का क्या हो जाता है, डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। जैसे आप फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट पे क्लिक करने के बुलेट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बुलेट्स का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से unordered, ordered, outline, image, position और कस्टमाइज का हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप अनऑर्डर्ड बुलेट्स लगाना चाहते हो, जैसे हमें ये बुलेट्स चाहिए, ठीक है, हम क्या करते हैं, ओके करते हैं। अब यहाँ पे जैसे हम कोई भी टेक्स्ट लिख के एंटर करेंगे, हमारा बुलेट्स अपने आप क्या होता रहेगा, चेंज हो रहता है। और डबल इंटर करते हैं, बुलेट्स हमारा क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। अगर कोई दूसरा बुलेट्स लगाना है तो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, बुलेट्स एंड नंबरिंग पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से हम चाहते हैं ऑर्डर्ड बुलेट लगाना, तो यहाँ से किसी भी एक ऑर्डर्ड बुलेट को हम क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। आप भी यहाँ पे जैसे कुछ लिखेंगे, इंटर करते जाएंगे, अपने आप बुलेट्स नीचे क्या होता जाएगा, लगता जाता है। तो बुलेट्स एंड नंबरिंग का यूज क्या होता है कि हम विभिन्न प्रकार के बुलेट्स और नंबरिंग को अपने डॉक्यूमेंट में क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है पेज।
पेज की सेटिंग जैसे page size, orientation, header and footer ETC को सेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अब जैसे आपको बोला जाए कि ये हमारा क्या है, पेज है, हम चाहते हैं कि हम आगे हम अपने पेज का कलर चेंज करना चाहते हैं, यानी पेज की फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं। फॉर्मेट में आ गए, फॉर्मेट में आने के बाद पेज स्टाइल के सेक्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से पेज, अब देखिए पेज का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे हमने फॉर्मेट क्या सेलेक्ट कर रखा है, लेटर जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है, विड्थ क्या होनी चाहिए, हाइट क्या होनी चाहिए, ओरिएंटेशन, आप यहाँ से इसका ओरिएंटेशन भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि जो आपका पेज है वो लैंडस्केप होगा या पोर्ट्रेट होगा, आप उसे भी यहाँ से क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ये क्या है, हमारा लैंडस्केप है। जैसे आप पोर्ट्रेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं, ये क्या हो चुका है, पोर्ट्रेट हो चुका है। तो अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को लैंडस्केप करना चाहते हैं तो आपको लैंडस्केप पे क्लिक करना पड़ता है, और अगर अपने डॉक्यूमेंट को आप पोर्ट्रेट रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से पोर्ट्रेट कर सकते हैं। तो हम पोर्ट्रेट ही रहने देते हैं। अब आप एरिया देख सकते हैं, अगर पेज का आप कोई कलर लगाना, जैसे यहाँ पे ग्रेडियंट कलर भी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी ग्रेडियंट कलर को ले सकते हैं और यहाँ से जैसे ही आप क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके पेज का कलर क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। देखिए जैसे हमने फॉर्मेट पे क्लिक किया, पेज स्टाइल पे हम गए, पेज स्टाइल पर जाने के बाद हम कोई दूसरा कलर लेना चाहते हैं, ये कलर लेना चाहते हैं, और जैसे हम इसे अप्लाई करेंगे आप देखेंगे कि आपके पेज का कलर क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। यहाँ से आप जो ये पेज का कलर है इसकी ट्रांसपेरेंसी को भी अगर कम अधिक करना चाहें तो आप कर सकते हैं। जैसे फॉर्मेट में जाएंगे, पेज स्टाइल पे जाएंगे और किसी भी कलर को आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस कलर को आप लेना चाहें उस कलर को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद जो भी कलर आपको लेना आप यहाँ से उस कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप इसे इसकी ट्रांसपेरेंसी को भी कम और अधिक कर सकते हैं। और जैसे ही आप ओके करेंगे ना तो आपका पेज का कलर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो हम अपने पेज का कलर, अगर इस पेज के कलर को हम क्या करना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, तो हम फॉर्मेट पे आते हैं। फॉर्मेट पे आने के बाद हम आ जाते हैं पेज स्टाइल पे। पेज स्टाइल पे आने के बाद हम यहाँ से क्या कर देंगे, नन कर देंगे। और नन करने के बाद हम जैसे ही क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, आप देखेंगे कि हमारे पेज का कलर क्या हो चुका है, रिमूव हो चुका है, गायब हो चुका है। अगला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है टाइटल पेज। पेज का टाइटल सेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अर्थात टाइटल पेज होता क्या है, टाइटल पेज हमारा वो पेज होता है जो हमारे डॉक्यूमेंट का फर्स्ट पेज होता है। टाइटल पेज पे हमारे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड सारी डिटेल्स यहाँ पे क्या हुई होती हैं, दी हुई होती हैं। जैसे यहाँ पे हमने क्या किया, एक पैराग्राफ ले लिया डी टी एफ थ्री करके एक रैंडम पैराग्राफ हमने क्या किया, LibreOffice Writer से इंसर्ट करा लिया। इंसर्ट कराने के बाद हम क्या करते हैं, कि हम जैसे इसे इंसर्ट करा लेंगे तो हम चाहते हैं कि ये तो हमारा डॉक्यूमेंट हो गया, अब इसका हम एक टाइटल पेज बनाना चाहते हैं जहाँ पे उस डॉक्यूमेंट के बारे में सारी डिटेल्स को फिल किया जाता है। डॉक्यूमेंट किसने बनाया, सारे डिटेल्स को टाइटल पेज में लिखा जाता है। तो हम जैसे ही करेंगे फॉर्मेट पे क्लिक, फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद टाइटल पेज पे जाएंगे और यहाँ से इंसर्ट न्यू टाइटल पेज पे जैसे ही ओके करेंगे, आप देखेंगे कि ये आपका डॉक्यूमेंट हो गया और ऊपर क्या हो गया, टाइटल पेज इंसर्ट हो गया। यानी किसी भी टाइटल पेज को इंसर्ट करने के लिए हम फॉर्मेट मेन्यू में जाते हैं। फॉर्मेट मेन्यू में जाने के बाद जैसे हम टाइटल पेज पे क्लिक करते हैं, आप टाइटल पेज पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे दिखेगा convert existing page to title page, यानी आप जिस पेज पे वर्क करें उसी पेज को आप क्या करना चाहते हैं, टाइटल पेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से उस पेज को भी टाइटल पेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। पर अगर आप इंसर्ट न्यू नया टाइटल पेज इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप जैसे ये इंसर्ट न्यू टाइटल पेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्या कर लेंगे, फर्स्ट पेज सेलेक्ट कर लेंगे और जैसे ही ओके पर क्लिक करते हैं आप देखेंगे कि आपका एक टाइटल पेज क्या हो चुका है, यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है और इसके नीचे हमारा क्या हो गया, डॉक्यूमेंट पेज दिखाई दे रहा है। तो इसका यूज हम टाइटल पेज बनाने के लिए करते हैं। अगला ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है कमेंट्स। कमेंट की फॉर्मेटिंग को करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कमेंट ऑप्शन की बात करें तो इसको हमने इंसर्ट मेन्यू में पढ़ा हुआ है, कमेंट क्या होता है, किसी भी वर्ड पे हम कमेंट को कैसे लगाते हैं। तो आइए हम देखते हैं हम कमेंट की फॉर्मेटिंग को कैसे करते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक पैराग्राफ ले लेते हैं, डी टी एफ थ्री करके एक हमने क्या किया, पैराग्राफ ले लिया। पैराग्राफ लेने के बाद हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हम जैसे इंसर्ट पे जाते हैं, इंसर्ट पे जाने के बाद कमेंट पे क्लिक करेंगे। कमेंट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कमेंट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। यहाँ पे हमने क्या किया, एक कमेंट को ऐड कर लिया। अब ये जो भी हमने कमेंट यहाँ पे ऐड किया हुआ है, इस कमेंट की फॉर्मेटिंग को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे हम फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट पर क्लिक करने के बाद जैसे ही हम क्या करेंगे, कमेंट पर क्लिक करेंगे। कमेंट पर क्लिक करते ही हम यहाँ से उसकी फॉन्ट स्टाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसे बोल्ड करना चाहें तो बोल्ड करना चाह कर सकते हैं और यहाँ से अगर आप उसकी साइज को बड़ा करना चाहते हैं तो आप उसे भी बड़ा कर सकते हैं। ओके करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ से कि क्या हो चुका है, हमारा फॉन्ट की फॉर्मेटिंग यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है। हमने पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को चेंज, जो हमने कमेंट लगाया हुआ था उस कमेंट की फॉर्मेटिंग को हमने क्या कर दिया है, चेंज कर दिया है।
अगला ऑप्शन आपको <clears throat> देखने को मिल जाता है कॉलम। पेज को कई कॉलम में बांटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे हम क्या कर सकते हैं, पहले हम इस कमेंट को यहाँ से हटा देते हैं, हम फॉन्ट की साइज को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर लेते हैं। अब इसी के वो हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। अब जैसे ये हमारा एक पेज पे शो कर रहा है ना, हम चाहते हैं कि एक कॉलम में डिवाइड हो जाए, तो हम क्या करते हैं, फॉर्मेट पे आते हैं। फॉर्मेट में आने के बाद जैसे हम कॉलम पर क्लिक करते हैं, कॉलम पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देते हैं कि आप अपने पेज को कितने कॉलम में कन्वर्ट करना चाहते हैं, वन कॉलम में, टू कॉलम में, थ्री कॉलम में या टू कॉलम में, जिसकी विड्थ और हाइट अलग अलग होती है। तो जैसे ही हम यहाँ पे थ्री कॉलम को सेलेक्ट करके और ओके करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा पेज है वो तीन कॉलम में क्या हो चुका है, डिवाइड हो चुका है। और यदि आप इस पेज को दोबारा से एक पेज में करना चाहते हैं, यानी एक कॉलम में करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको फॉर्मेट मेन्यू में आना होगा। फॉर्मेट मेन्यू में आने के बाद कॉलम पर क्लिक करके और यहाँ से हम क्या करेंगे, वन कॉलम को सेलेक्ट करके और जैसे ही हम क्या करते हैं, ओके पर क्लिक करते हैं, हमारा पेज क्या हो जाता है, कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है, यानी एक कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है। अगला ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलता है वाटरमार्क। पेज में वाटरमार्क सेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, इसे घोस्ट टेक्स्ट भी कहा जाता है। जैसे ये हमारा एक पेज है, हम चाहते हैं कि इस पेज पे क्या हो जाए, वाटरमार्क अप्लाई हो जाए, एक घोस्ट टेक्स्ट अप्लाई हो जाए, तो उसके लिए हम फॉर्मेट मेन्यू में जाते हैं। फॉर्मेट मेन्यू में जाने के बाद हम जैसे ही वाटरमार्क पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स आता है। वाटरमार्क लगाने के लिए हम सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू में जाते हैं। फॉर्मेट मेन्यू में जाने के बाद हम वाटरमार्क पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे हमें टेक्स्ट लिखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे हम टेक्स्ट लिख लेते हैं computerTech. computerTech हमने लिख लिया। अब यहाँ से हम इसके कलर को सेलेक्ट कर लेते हैं, किस कलर में आप रखना चाहते हैं, तो कलर सेलेक्ट कर लिया। कलर सेलेक्ट करके हम जैसे ही ओके करते हैं, आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे क्या हो चुका है, घोस्ट टेक्स्ट अर्थात वाटरमार्क हमारे डॉक्यूमेंट पे लग चुका है। वाटरमार्क लगने के बाद भी जो हमारा डॉक्यूमेंट है वो हमें दिखाई दे रहा है, यानी जो हमारा टेक्स्ट है, हमारे टेक्स्ट के पीछे वाटरमार्क लगा और हमारा टेक्स्ट भी आसानी से हम देख सकते हैं। अर्थात किसी भी डॉक्यूमेंट में किसी भी पेज पे वाटरमार्क अप्लाई करने के लिए हम इस ऑप्शन का यूज करते हैं।
अगला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है सेक्शन। पेज को कई सेक्शन में बांटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। देखिए सेक्शन हमें इंसर्ट कराने पड़ते हैं और इंसर्ट करा करके उस सेक्शन पे हम प्राइवेसी भी लगा सकते हैं। जैसे हम फॉर्मेट में आते हैं तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे सेक्शन क्या है, हाइड है। यहाँ पे सेक्शन हाइड हो चुका है। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया है, यहाँ पे कोई भी सेक्शन अभी पे हमने कोई भी सेक्शन यहाँ डाउन इंसर्ट नहीं किया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक सेक्शन लगा लेते हैं। तो सेक्शन हम कहाँ से लगाते हैं, तो हम इंसर्ट में जाते हैं। इंसर्ट में आने के बाद यहाँ पे हमें सेक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देता है और यहाँ से क्या कर लेते हैं, हम एक सेक्शन को इंसर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक सेक्शन क्या हो चुका है, इंसर्ट हो चुका है। अब इस सेक्शन को आप क्या कर सकते हैं, इस सेक्शन के अंतर्गत आप कोई भी प्राइवेसी लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर आप कुछ भी लिख लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि हम यहीं से कॉपी कर लेते हैं किसी भी टेक्स्ट को और इस कॉलम में क्या कर देंगे, हम पेस्ट कर देंगे। ये हमारा कॉलम हुआ। कॉलम में हम कि जो भी लिखते हैं उसे हम क्या कर सकते हैं, पेस्ट कर लिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इस कॉलम पे प्राइवेसी लगाएंगे। प्राइवेसी लगाने के बाद इसे हम डिवाइड कर देंगे। तो जैसे हम फॉर्मेट में जाएंगे, फॉर्मेट में जाएंगे तो अब आप देखेंगे यहाँ पे आपको कॉलम का ऑप्शन क्या हो रहा है देखने को, सॉरी सेक्शन का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। अब सेक्शन पे आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट प्रोटेक्शन। तो आप प्रोटेक्शन पे करेंगे तो विथ पासवर्ड, तो आप यहाँ पे विथ पासवर्ड एक पासवर्ड सेट कर सकते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, एक पासवर्ड सेट कर लेते हैं। हम एक फाइव डिजिट का पासवर्ड क्या करेंगे, यहाँ पे सेट कर लेंगे। और जैसे ही आप क्या करेंगे, ओके करेंगे और यहाँ से हम दोबारा से ओके कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं, आप इसे जैसे ही डिलीट करने जाएंगे ना, आप इसे जैसे ही डिलीट करने जाएंगे तो यहाँ पे देखिए दिखा रहा है कि आप इसे डिलीट नहीं कर सकते, कैन not be change, क्योंकि यहाँ पे क्या लगा हुआ है, प्राइवेसी लगी हुई है, पासवर्ड लगा हुआ है। तो अगर आप इसे एडिट करना चाहते हैं तो दोबारा से आपको क्या करना पड़ेगा, फॉर्मेट मेन्यू में जाना पड़ेगा। फॉर्मेट मेन्यू में जाने के बाद आपको सेक्शन पर क्लिक करना होगा। सेक्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम प्रोटेक्ट को क्या करेंगे, हटाएंगे और यहाँ से पासवर्ड अपना फिल करके और ओके कर देंगे। और जैसे ही आप ओके करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि आप इसे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं और यहाँ से कुछ भी मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेक्शन लगा करके अपने पेज को एक तरह से इम्पोर्टेंट कोई टॉपिक हमने यहाँ लिखना है तो हम वहाँ पे लिख करके उसमें हम प्राइवेसी लगा सकते हैं, जिससे कोई भी उसे छेड़छाड़ नहीं कर सकता।
अगला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है इमेज। इमेज की सेटिंग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत कई विकल्प आपको देखने को मिल जाते हैं। अर्थात इसका यूज क्या होता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई इमेज इंसर्ट करा लेते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक इमेज को इंसर्ट करा लेते हैं। हम आ जाते हैं इंसर्ट मेन्यू में। इंसर्ट मेन्यू में आने के बाद हम इमेज पे क्लिक करते हैं और यहाँ से क्या करते हैं कि इमेज को हम इंसर्ट करा लेते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो चुका है, एक इमेज इंसर्ट हो चुका है। अब हम इस इमेज की फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, तो इस इमेज की फॉर्मेटिंग करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले हमें इमेज को सेलेक्ट करना पड़ेगा। इमेज को सेलेक्ट करने के बाद हम फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं। फॉर्मेट पर क्लिक करते ही हमें इमेज का ऑप्शन दिखाई देता है। अब यहाँ से आप इसे एडिट कर सकते हैं, क्रो क्रॉप कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, कंपोज कर सकते हैं। आप यहाँ पे फ़िल्टर भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे फ़िल्टर भी आपको दिया हुआ है, आप यहाँ से इस पर फ़िल्टर भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे हमारे इमेज पे इफेक्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे जैसे ही कलर पर क्लिक करेंगे तो कलर पर क्लिक करते ही यहाँ पे एक हमें डायलॉग बॉक्स देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ से <clears throat> कुछ भी करेक्शन करते हैं तो हमारे इमेज पे क्या हो रहा है, इफेक्ट पड़ रहा है, आप देख सकते हैं। तो इमेज की फॉर्मेटिंग करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। अगर आपको इमेज की फॉर्मेटिंग करनी है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से इमेज की फॉर्मेटिंग को आप कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे उन्हें भी अच्छी नॉलेज मिल सके। Thank you for watching me.